Hello friends, welcome to the study portal. Study portal में आप सबका स्वागत है। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे DSSSB form भरने के लिए कौन-कौन से DOCUMENTS आपको चाहिए। यानी DSSSB में जो अभी हाल ही में वैकेंसी आई है, आज 9 तारीख है, 9 तारीख से आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। उनको भरने के लिए आपके पास क्या-क्या DOCUMENTS होने चाहिए जिनके थ्रू आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, उनको हम डिटेल में अभी वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। जो भी स्टूडेंट किसी भी टीचिंग लाइन एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, यदि आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें अपना नेम, सिटी, एग्जाम, एग्जाम्पल के रूप में जैसे name Aman, city, city Delhi, exam name DSSSB and subject हो गया पीजीटी हिस्ट्री। जिस पोस्ट के लिए आप प्रिपरेशन करें वो लिखकर हमें eight double four seven four one zero one zero eight number पे हमें WhatsApp कर दीजिए। इसके थ्रू हमारे व्हाट्सएप ब्रॉडकास्ट ग्रुप के थ्रू आपके साथ वीडियो के लिंक शेयर किए जाएंगे। जिस भी सब्जेक्ट, जिस भी पोस्ट की आप तैयारी करें, जो भी आपका सब्जेक्ट है उसी से रिलीवेंट वीडियोस के लिंक आपके साथ शेयर किए जाएंगे। इसके अलावा आप सोशल साइट्स पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम है, WhatsApp है, टेलीग्राम है, फेसबुक है। इसके साथ ही दोस्तों ये हमारी ऐप है study portal academy. Study portal academy app download कीजिए। डाउनलोड करने का लिंक एंड्रॉइड यूजर्स इस लिंक के थ्रू एंड iPhone यूजर्स इस लिंक के थ्रू ऐप को डाउनलोड करेंगे। जैसे ही आप ऐप को डाउनलोड करेंगे तो इस तरह के कोर्स आपको वहाँ ऐप पर दिखाई देंगे, जैसे कि ये पीजीटी पॉलिटिकल साइंस का है by Dr Vijay sir. Vijay sir इस कोर्स को आपके लिए पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट जो है वो आपको टीच कराएंगे एंड टीजीटी सोशल साइंस भी Dr Vijay सर आपको पढ़ाएंगे। कोर्स ज्वाइन करने के लिए यदि आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है eight double four seven four one zero one zero eight number पे आप कॉल या WhatsApp करके आप प्रॉब्लम सोल्व करा सकते हैं। इस तरह के कोर्स हमारी ऐप पर क्रिएट किए गए हैं, सभी सब्जेक्ट के होंगे। एग्जाम्पल के रूप में मैंने दो सब्जेक्ट यहाँ पे दो पोस्ट के दिखाए हैं। इस तरह के और इस तरह के बैचेस वहां पर बने हुए हैं। यदि आप चाहते हैं लाइव क्लासेस, लाइव कोर्स भी अवेलेबल है। यदि आप चाहते हैं रिकॉर्डेड बैच तो रिकॉर्डेड बैच भी ऐप पर ही अवेलेबल है। इसके साथ दोनों ऑप्शन तो रहेंगे ही, साथ में आपको मिलेगी वहां पे Test Series भी, interview batches भी एंड नोट्स बाय courier, यानी जो हमारे Hard copy नोट्स है वो by courier all over India में उनकी courier सर्विस अवेलेबल है। इस तरह के नोट्स रहेंगे, कंप्लीट सिलेबस को इनमें कवर किया गया है। इससे बाहर आपको कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं रहेगी। आपका सब्जेक्ट प्लस जनरल पेपर दोनों ही पेपर इसमें इंक्लूड रहेंगे। नोट्स ऑर्डर करने के लिए eight double four seven four one zero one zero eight number पे आप कॉल या WhatsApp कर सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन। तो आज से जो है आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं फ्रेंड्स। 9 जनवरी है आज, 9 जनवरी से आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। जो भी DSSSB की न्यू वैकेंसी आई है पीजीटी सब्जेक्ट्स की सभी पोस्टों के लिए, उनके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। आपकी जो क्लोजिंग डेट रहेगी वो है सेवन्थ फरवरी, यानी कि 7 फरवरी से पहले पहले आप अपने फॉर्म को अप्लाई कर लीजिए।
अब सबसे पहले फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपको क्या चाहिए? आपके पास होने चाहिए पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, जो कि आपको अपलोड करनी होगी। सिग्नेचर चाहिए, वो भी आपको अपलोड करना होगा इनकी साइट पे जाके। तो आपको जो अपलोड करने के लिए उनकी फाइल डायमेंशन, जो मैक्सिमम फाइल साइज है, मतलब आपके DOCUMENTS का क्या साइज होना चाहिए, वो यहाँ पे है। फोटो का जो साइज है वो 110 मल्टीप्लाई 140 पिक्सल होना चाहिए, यानी कि 40 के बी से कम कम साइज की आपकी यहाँ पे फोटो रहेगी। सिग्नेचर जो आपके रहेंगे वो 140 मल्टीप्लाई 110 पिक्सल, यानी कि 40 के बी से कम कम आपके सिग्नेचर जो आपकी, अ, अ, सिग्नेचर रहेंगे उसका साइज रहेगा। Left thumb impression and right thumb impression, यानी कि आपके लेफ्ट एंड राइट दोनों ही थंब का इम्प्रेस आपको वहां पे लगाना होगा। तो उसका जो साइज रहेगा वो भी यही रहेगा, 110 मल्टीप्लाई 140 पिक्सल्स, यानी 40 केबी से कम। लेफ्ट राइट दोनों का सेम है 40 केबी, यानी कि आपकी जो फोटो का साइज रहेगा, जो आपके सिग्नेचर का साइज रहेगा, जो आपके थंब का साइज रहेगा, वो 40 केबी से बड़ा नहीं होना चाहिए। ये मैक्सिमम साइज है, इससे कम कम में आपका साइज होना चाहिए 110 मल्टीप्लाई 140 पिक्सल। इसके बाद आपकी बात आती है एजुकेशन सर्टिफिकेट्स की, यानी जो आपके एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स हैं उनमें आपके पास क्या-क्या होना चाहिए। तो हम अगर बात करते हैं पॉजिटिव पोस्ट के लिए, तो आपके पास जो एजुकेशनल सर्टिफिकेट चाहिए, आपके पास टेंथ की certificate, twelfth, graduation and master degree, जिस भी सब्जेक्ट्स के आप अप्लाई कर रहे हैं उसी सब्जेक्ट में आपकी मास्टर डिग्री होनी चाहिए। तो सभी के सर्टिफिकेट्स आपके, सभी के DOCUMENTS आपके पास होने चाहिए, tenth, twelfth, graduation and post graduation. साथ ही आपको चाहिए यहाँ पे बीएड, बीएड की सर्टिफिकेट भी आपको यहाँ पे चाहिए, बीएड की डिग्री होनी चाहिए आपके पास। जिस तरह आपके पास ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री होगी, उसी तरह आपके पास बीएड की भी डिग्री होनी चाहिए। यदि आपके पास बीएड नहीं है तो उस केस में यदि आप पीएचडी होल्डर है तो आप विदाउट बीएड आप अप्लाई कर सकते हैं। यदि आप पीएचडी होल्डर भी नहीं है और बीएड भी आपके पास नहीं है तो आपको क्या करना है, फिर आपको चाहिए twelfth, graduation and post graduation. तीनों ईयर में आपके जो मार्क्स होने चाहिए वो 60% से अबाव, यानी 60% जरूर होने चाहिए, उससे कम ना हो। 60% से अबाव यदि आपके टेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन में मार्क्स रहेंगे तो आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जिस डेट पे आप ज्वाइन करेंगे, जो आपकी ज्वाइनिंग डेट रहेगी, उस डेट से आपको 3 ईयर का टाइम मिलेगा बीएड करने का। विद इन 3 इयर्स आपको अपनी बीएड कंप्लीट करनी होगी, आप एलिजिबल रहेंगे।
तो याद रखना फ्रेंड्स, एजुकेशन क्वालिफिकेशन में क्या रहेगा आपके पास, tenth, twelfth, graduation, post graduation plus BEd, ये होती है हमारी पीजीटी पोस्ट के लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन। इसके साथ यदि आपके पास बीएड नहीं है तो आप पीएचडी होल्डर है तो विदाउट बीएड आप पीएचडी के साथ इसको अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपके पास पीएचडी भी नहीं है, बीएड भी नहीं है, तो आपको ध्यान रखना है आपके twelfth, graduation and post graduation तीनों ईयर आपके 60% से अबव मार्क्स होने चाहिए तीनों ही, अ, एजुकेशन क्वालिफिकेशन में, चाहे आपकी वो, अ, इंटरमीडिएट यानी कि आपकी ट्वेल्थ हो या फिर आपकी ग्रेजुएशन की डिग्री हो या फिर पो-, पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री हो, तीनों में 60% प्लस अगर आपके मार्क्स है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जैसे ही आप एग्जाम क्वालिफाई करते हैं, आप जॉब ज्वाइन करते हैं, तो आपके ज्वाइनिंग पीरियड टाइम से लेकर 3 इयर्स तक आपको अपना बीएड कंप्लीट करना पड़ेगा। ये है आपकी क्वालिफिकेशन। यहाँ पे हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट सीटेट। काफी स्टूडेंट का ये डाउट रहता है कि बीएड की इसमें हमें पीजीटी पोस्ट के लिए सीटेट चाहिए या नहीं, तो यहाँ पे सीटेट रिक्वायर नहीं है। सेंट्रल लेवल पे पीजीटी पोस्ट के लिए सीटेट नहीं होता है, सिर्फ फर्स्ट और सेकंड लेवल का सीटेट होता है, जो कि हमारे पीआरटी एग्जाम और टीजीटी पोस्ट के लिए हमें सीटेट चाहिए होता है, लेवल 1 और लेवल 2, लेकिन पीजीटी पोस्ट के लिए सीटेट नहीं, no required for CTET. Second है आइडेंटिटी प्रूफ, यानी कि जो आपका आइडेंटिटी प्रूफ होगा, चाहे आपका वो आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, वोटर कार्ड हो, पासपोर्ट हो, कोई भी आपकी एक आईडी प्रूफ आपको यहाँ पे चाहिए। उसके बाद आता है डेट ऑफ बर्थ प्रूफ, यानी कि आपका जो डेट ऑफ बर्थ है, डेट ऑफ बर्थ प्रूफ आपके टेंथ की मार्कशीट में मिलेगा। जो आपकी टेंथ क्लास की मार्कशीट रहती है उसमें आपका एज रहता है, आपकी डेट ऑफ बर्थ रहेगी, तो डेट ऑफ बर्थ प्रूफ के रूप में आपकी टेंथ की मार्कशीट यहाँ पे अपलोड होगी। उसके साथ ही कास्ट सर्टिफिकेट इफ एप्लीकेबल, यदि आप किसी कास्ट के कास्ट से अप्लाई करते हैं जनरल के अलावा, यदि आप ओबीसी के कैंडिडेट हैं या फिर आप एससी के कैंडिडेट है, एसटी के कैंडिडेट है, फिजिकल हैंडीकेप्ड है, किसी भी टाइप से यदि आपको कास्ट सर्टिफिकेट, कास्ट का बेनिफिट चाहिए तो आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट भी यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। कास्ट सर्टिफिकेट की यहाँ पे रिक्वायरमेंट रहेगी। इसके बाद आता है experience certificate if applicable. Experience यहाँ पे मैंडेटरी नहीं है, बट यदि आपके पास है तो आप अपलोड कर सकते हैं। पीएच कैंडिडेट यानी कि जो फिजिकल हैंडीकैप्ड कैंडिडेट्स है उनको यदि अपना एज बेनिफिट चाहिए, फी-, अ, म-, म-, जो भी फिजिकल हैंडीकैप होते हैं उनको अपना रिलैक्सेशन चाहिए तो उनको भी अपना पीएच सर्टिफिकेट यहाँ पे रखना होगा, जो कि आपको जरूरत पड़ेगी।
इसके बाद है contractual employ of the same department. जो DSSSB में कॉन्ट्रेक्चुअल पोस्ट पर लगे हुए हैं, कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर लगे हुए हैं, उनके लिए relaxation upper age is one time measure. एक बार उनको यहाँ पे एज रिलैक्सेशन मिलेगा। कितना? Contractual employ time spend same department subject to maximum 5 year approved they have work at least 120 hours, 120 working hours का per day in that particularly year. एक साल में 120 घंटे का उनका कम से कम एक्सपीरियंस होना चाहिए। इस तरह उनका यदि 3 साल कंटिन्यूअसली उनका 5 ईयर का एक्सपीरियंस है तब उनको जाके एज रिलैक्सेशन यहाँ पे मिलेगा। ये आपका एनेक्शर है, एनेक्शर 1 में जाके आप इसकी डिटेल देख सकते हैं। तो ये था फ्रेंड्स आपके DSSSB में अप्लाई करने के लिए आपको कौन-कौन से इंपॉर्टेंट DOCUMENTS की नीड्स है, क्या-क्या DOCUMENTS आपके पास होने चाहिए, सभी मैंने आपके साथ इसमें शेयर किए। तो अपना जल्दी से फॉर्म अप्लाई कर लीजिए। आज से यानी कि नाइन्थ जनवरी से आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और लास्ट डेट रहेगी, क्लोजिंग डेट रहेगी वो है आपकी सेवन्थ फरवरी। तो उससे पहले पहले सभी फ्रेंड्स अपने फॉर्म को अप्लाई कर लीजिए। सभी पीजीटी पोस्टों के लिए वैकेंसी आ चुकी है। Best of luck and thank you.